एक स्वस्थ व्यक्ति की नॉर्मल पल्स कितनी होनी चाहिए, पल्स बढ़ने के कारण क्या होते हैं, पल्स कम होने के कारण क्या होते हैं, और अगर हम पल्स चेक करना चाहें तो कैसे चेक करें। एक स्वस्थ व्यक्ति की अगर पल्स रेट बढ़ती है तो क्या उसके मायने हो सकते हैं, क्या उसको प्रॉब्लम हो सकती है। वास्तव में एक्चुअली में अगर हम बात करें कि पेशेंट को अगर पल्स रेट बढ़ जाता है, अचानक से पल्स रेट बढ़ जाता है, तो उसके पीछे क्या-क्या कारण हो सकते हैं। पल्स रेट होता क्या है ये भी समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पल्स रेट का और हार्ट का क्या रिलेशन है, हार्ट बीट और पल्स रेट क्या एक ही चीज़ है या दोनों में डिफरेंस है, क्या अंतर है। तो सबसे पहले हम समझते हैं हार्ट रेट होता क्या है, क्योंकि आप सभी को पता होना चाहिए हार्ट रेट में और पल्स में क्या डिफरेंस होता है। तो सिंपल भाषा में यह समझिएगा, जब भी हमारा हार्ट पंपिंग करता है, यानी एक मिनट के अंदर हमारा हार्ट बहत्तर बार पंपिंग करता है एक मिनट के अंदर, और इसी पंपिंग को हम बोलते हैं हमारी पल्स। अगर हम मेडिकल प्रॉब्लम्स की बात करें, मेडिकल इलनेस की बात करें, तो कई सारे ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनमें थोड़ा बहुत डिफरेंसेस भी होता है। तो आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर किसी पेशेंट की पल्स रेट बढ़ जाती है तो इसके पीछे क्या मायने हो सकते हैं। तो सिंपली हमें ये सबसे पहले जानना होगा कि पल्स रेट होता क्या है, जो कि मैंने आप सभी को बताया कि जो हमारा हार्ट होता है वो पंपिंग कर रहा है, जो धड़कन है हमारी, वही धड़कन जो ब्लड फ्लो हमारा है, किस स्पीड से ब्लड फ्लो जा रहा है, है ना, और ये ब्लड फ्लो का जो पावर होता है, है ना, वो हमें यहां पर भी महसूस होता है। तो ये जो धड़कन हमारी है, वो दिल की धड़कन जो हमें महसूस होती है, वही हमारी पल्स रेट हम यहाँ पर इसे महसूस कर सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारी जगह हम इसे महसूस कर सकते हैं, राइट। तो ये होता है pulse rate. Normal pulse rate कितना होता है? नॉर्मल पल्स रेट की अगर हम बात करें तो ये 60 से लेकर के 80, 85 और इवन कई बार ये 100 तक भी चला जाता है, जो कि एक नॉर्मल क्राइटेरिया होता है। कई पेशेंट्स में ये 100 के ऊपर चला जाता है, 100 प्लस में चला जाता है। तो क्या वास्तव में ये जो प्रॉब्लम है ये क्या है? और कई बार पेशेंट को आपने देखा होगा कि पल्स रेट नीचे भी हो जाता है, यानी कम हो जाता है। तो हाई पल्स रेट जो होता है उसे हम बोलते हैं tachycardia. tachycardia यानी कि पल्स रेट का बढ़ना, हाई पल्स रेट होना।
अगर आपकी Pulse rate 60 से लेकर के 100 के बीच में है तो ये नॉर्मल की कैटेगरीज में आती है, तो ये चीज़ हमें समझनी होगी। लेकिन अगर 100 तक भी जा रहा है तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। फीवर हल्का फुल्का ऐसा जैसे फीवर हो रहा है या इवनिंग के टाइम पर ये ऐसा हो जाता है, 100 तक चली जाती है। और कई बार आपकी 100 तक कब जाती है, जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, आप दौड़ रहे होते हैं, तो 100 से भी ऊपर चला जाता है, राइट। तो ये जो Pulse rate होता है इसके बढ़ने के पीछे क्या-क्या कारण होते हैं ये भी समझना जरूरी है। Pulse rate हमने समझा, Pulse rate कैसे काम करता है ये भी हमने समझा। अब Pulse rate अगर हम बढ़ने के कारणों को जानें तो क्या-क्या ऐसे कारण होते हैं जब हमारी Pulse rate बढ़ सकती है। तो फिजियोलॉजिकल की अगर हम बात करें तो देखिए प्रेगनेंसी में Pulse rate कई बार बढ़ जाती है। दूसरी चीज अगर एक्सरसाइज करें हम तो एक्सरसाइज में भी आपकी Pulse rate बढ़ जाती है। खाना खाने के बाद भी कई बार Pulse rate बढ़ जाती है, या खाना खाने वक्त, खाना जब हम खा रहे हैं उस वक्त भी आपकी Pulse rate बढ़ सकती है। गर्मी में अगर आप ज़्यादा हीट में हैं तब भी आपकी Pulse rate बढ़ सकती है। कई बार हमें डर, फियर, भय की वजह से भी Pulse rate बढ़ती है। जैसे अचानक से हमें डर लगने लगे तो हमारी हार्ट बीट तेज हो जाएगी, हार्ट बीट बढ़ जाएगी, है ना। तो इसे tachycardia कहते हैं, जो कि फिजियोलॉजिकल है। अचानक से हमारे पास कोई ऐसी चीज आ जाए जिससे हमें बहुत ज्यादा डर लगता है, अचानक से कोई काम हो जाए, हम डर जाएं एकदम से, तो हमारी Pulse rate बढ़ जाएगी। इसे हम बोलते हैं tachycardia. और Pulse rate का कम होना इसे हम कहते हैं bradycardia. तो bradycardia यानी कि Pulse rate का कम होना, 60 से जैसे नीचे जाएगी तो bradycardia, और tachycardia यानी कि हमारी जो Pulse rate है वो 100 या 100 के ऊपर जा रही है, tachycardia में आता है, तो उसे हम tachycardia कहते हैं, राइट। तो ये हुई बढ़ने की बात। अब अगर हम बात करें कि कम कब हो सकता है तो देखिए एथलीट्स में सबसे ज्यादा मोस्ट कॉमन होता है जो हमारी Pulse rate रहती है वो कम हो जाए, एथलीट्स में सबसे कम रहती है। और भी कई ऐसे फिजियोलॉजिकल कॉजेज होते हैं, ब्लड प्रेशर का कम होना, ज़्यादा होना, कम हो जाता है तब भी Pulse rate बहुत कम देखने को मिलती है। बॉडी के अंदर और भी चेंजेस होना, कई ऐसी बीमारियां होती हैं जिनमें Pulse rate हमारा कम हो जाता है। और कई ऐसी इन्फेक्शंस होते हैं, कई ऐसी बीमारियां होती हैं, फीवर होते हैं जिनमें Pulse rate आपकी बढ़ जाती है, हीटिंग की वजह से बढ़ जाती है, राइट। तो ये होते हैं बढ़ने के कारण और कम होने के कारण। अब अगर किसी की Pulse rate बढ़ जाए तो इसे कैसे हम कम कर सकते हैं, कौन से कौन से तरीके अपना करके हम Pulse rate को कम कर सकते हैं। जब भी किसी व्यक्ति की Pulse rate बढ़ती है तो ऐसी स्थिति में हमें ध्यान रखना चाहिए, सबसे पहले हमें डीप ब्रीदिंग करनी चाहिए। Take a deep breathing. Deep breathing मतलब कि जितना हम फेफड़े के अंदर हवा भर सकते हैं उतनी हवा हमें भरनी चाहिए। उसकी मदद से आपके लंग्स के अंदर जितनी भी हवा जाएगी और उसे आप जितनी देर तक रोक सकते हैं उसे हम डीप ब्रीदिंग कहते हैं। अगर आपने वीडियोस नहीं देखा तो आई बटन में हमने लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप कई सारे वीडियोस देख सकते हैं एस पी ओ टू से रिलेटेड और हार्ट से रिलेटेड, राइट। अब अगर बात करें, मान के चलिए किसी पेशेंट का अगर हार्ट बीट कम होता है तो क्या ऑक्सीजन की कमी होगी बॉडी के अंदर, सैचुरेशन की कमी होगी? यस, बिल्कुल होगी, क्योंकि जब हमारा हार्ट प्रॉपर तरीके से पंपिंग नहीं करेगा तो जहां पर ऑक्सीजन की मात्रा सही पहुंचनी है वहां तक सही ऑक्सीजन की मात्रा नहीं पहुंच पाएगी और हमारा ऑक्सीजन S P O two saturation जो होता है वो धीरे-धीरे डाउन होने लगेगा। और ये ऑक्सीजन के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ये खून के साथ में, खून के अंदर आरबीसीज के अंदर बैठ करके जाते हैं, राइट। तो जब आरबीसीज के अंदर ऑक्सीजन की मॉलिक्यूल्स जा रहे हैं, वो टिश्यूज तक जा रहे हैं, हर एक सेल्स तक जा रहे हैं, लेकिन जब ऑक्सीजन कमी होगी तो ब्लड भी कम होगा, राइट। तो जब ब्लड की पंपिंग कम होगी इसका मतलब है कि हार्ट प्रॉपर तरीके से पंप नहीं कर रहा है या फिर उस मरीज को खून की कमी है, राइट। तो ऐ-, ऐसी भी कई कंडीशंस होती हैं जब हार्ट हमारा कम पंपिंग करेगा, पल्स रेट कम आएगी पेशेंट की, राइट, या खून की कमी होगी तो जो ऑक्सीजन है, जो हमारा एस पी ओ टू है, वो प्रॉपर तरीके से नहीं आएगा, वो भी कई बार कम आता है, ये भी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो जब भी आपकी पल्स रेट अगर बढ़ती है तो आपको डीप ब्रीदिंग करनी है, अपने माइंड को रिलैक्स करना है, जो भी चिंताएं हैं आपके दिमाग में चल रही हैं उसे कम करें, ये सबसे बेस्ट तरीका होता है। सुबह मॉर्निंग में मेडिटेशन करें, डेली मेडिटेशन करें, लोगों के साथ उठें बैठें, अकेले नहीं रहें, तो आप देखेंगे कि आपकी हार्ट बीट जितनी भी आपको बढ़ने की प्रॉब्लम्स होती है, जब भी आपकी हार्ट बीट बढ़ती है तो आपको ये प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। साथ ही साथ आप होम्योपैथी का एक एकोनाइट मेडिसिन ले सकते हैं 200 पोटेंसी में, दिन में दो बार, सुबह एंड शाम को चार चार बूंदें आप लीजिएगा, काफी हद तक इस मेडिसिन से आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होगी। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day.